उट को जहरीला साप क्यों खिलाय जाता है? और उट की आखों में आने वाले आसू इतने ज्यादा महंगे क्यों बिखते हैं? तरसल इनको एक अजीब तरह की बिमारी हो जाती है जिस वज़े से इनके अंदर जहर बनने लगता है और समय रहते अगर इनका इलाज नहीं किया जाए तो उट की मौत तक भी हो सकती है और खासतोर पर इसी बिमारी से बचाने के लिए उट को जहरीला साप खिलाया जाता है वो बात अलग है कि ये सुनने में थोड़ा अजीब लगता है लेकिन ये बात बिलकुल सच है कई बार तो ऐसा भी हो जाता है कि ये उट लेकिस्तान में रहने वाले सापों को पकड़ कर खुद ही खा जाते है और उसके बाद उट बिमार पढ़ जाता है और कुछ समय के लिए बिलकुल खाना पीना सब बंद कर देता है और जैसे ही जहर का असर खत्म होने लगता है तो उसको फिर से भूख और प्यास लगने लगती है और इसकी दौरान ये उट 300 लीटर पानी पी जाता है कुछ दिनों बाद इसकी ये बिमारी बिलकुल सही हो जाती है और जब उट रोता है या जहरीले साफ को खाता है तो इसकी आखों से आसू निकलते हैं और उट पालने वाले लोग इन आसूँ को किसी बर्तन में इकठा कर लेते हैं और इन आसूँ को काफी महगी कीमत में मारकेट में बेश दिया जाता है